जीवन की परिस्थितियों में मनुष्य का धन बल, बाहुबल या अन्य उपलब्धियाँ केवल एक सीमा तक उसका साथ देती हैं। परंतु जब उसका विश्वास तथा आज्ञाकारिता परमेश्वर की विश्वसनीयता के साथ जुड़ जाती हैं तो आश्चर्यकर्म होने लग जाते हैं। बाइबल एक ऐसी पुस्तक है जो जीवन की हर परिस्थिति में हमारा मार्गदर्शन करती है। बाइबल क्या कहती है?
नमस्कार दोस्तों, मैं आकांक्षा आप की आशा कार्यक्रम में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। आज का विषय है समर्पण की आशीषें। समर्पण करना हमारे लिए एक कठिन कार्य है। इसके द्वारा हम कैसे आशीषें प्राप्त कर सकते हैं, इस बात को जानने का प्रयास हम आज करेंगे, जिसमें अगुवाई करने के लिए भाई अनुराग एक बार फिर हमारे बीच में हैं। भाई अनुराग, आपका स्वागत है।
धन्यवाद आकांक्षा। आ, मैं आपको इस बात के लिए फिर से धन्यवाद देता हूँ कि आपने एक बहुत ही अच्छा विषय आज हमारे दर्शकों के लिए चुना है, क्योंकि जब समर्पण की बात आती है तो समर्पण एक ऐसा विषय है कि आज हमारे समाज के बीच में हमारी समझ इस प्रकार की हो गई है कि कोई भी समर्पण करने को किसी की अधीनता में जाना या किसी को स्वीकृति देना या किसी ना किसी प्रकार से अपने आप को कमज़ोर साबित करने का एक माध्यम या एक तरीका समझता है। और हमारी जो सोच है वो इस प्रकार से हो गई है कि आज हम संसार में जो कुछ हमें मिलता है, हम सिर्फ ये सोचते हैं कि जो कुछ मिल रहा है उसे लपक लो, ग्रैब कर लो, जो कुछ हमारे पास आ सकता है उसे अपने नियंत्रण में उसे रख लो, और हम उसको दूसरों के साथ बांटना नहीं चाहते। और ये एक बहुत बड़ी कठिन परीक्षा हमारे लिए है कि हम इस बात को सोचते हैं कि यदि हम समर्पण करेंगे या हम अपनी चीज़ों को दूसरे के साथ बांट देंगे या सरेंडर कर देंगे तो हमें किसी प्रकार की आशीषें नहीं मिलेंगी। परंतु आज जो आज के समय के जो गुरु लोग हैं उनके सबसे अंतिम शिक्षा ये होगी कि वो लोगों को समर्पण करना सिखाएंगे। तो हमको इस बात को समझना है कि हमारी बाइबल इस बात को बहुत अच्छे से बताती है कि कैसे समर्पण करने से आशीषें मिल पाती हैं।
तो भाई, क्या आप हमें बताएंगे कि समर्पण करने से हमें किस तरीके से आशीषें प्राप्त हो सकती हैं?
देखिए, बाइबल स्पष्ट रूप से इस बात को बताती है कि समर्पण करने से आशीषें प्राप्त होती हैं और होंगी ही हमको। लेकिन संसार की विचारधारा आज विपरीत है और हम इस बात को जब बाइबल से पढ़ते हैं तो हम बहुत अच्छे से इस बात को समझ सकते हैं। जो भी कि ये जो कथन है कि समर्पण से आशीषें मिलती हैं, ये एक मिथ्यावादी या पैराडॉक्स लगता है या हमें नकारात्मक एक स्टेटमेंट लगता है कि कैसे आशीषें मिलने पाएंगी जब हम समर्पण करते हैं। लेकिन यदि हम बाइबल के अंदर कुछ उदाहरणों को देखेंगे तो हम बहुत अच्छे से इस बात को समझ सकते हैं। जब प्रभु यीशु मसीह अपने चेलों को चुन रहे थे तब प्रभु यीशु मसीह उन लोगों के पास गए जैसे वो पतरस, अंद्रियास, यूहन्ना, याकूब, और उनके पास जाकर के प्रभु यीशु मसीह ने केवल उनसे ये कहा कि मेरे पीछे हो ले। एक ऐसी आज्ञा प्रभु यीशु मसीह ने उन्हें दी जिसके अंदर वो सामर्थ्य थी, वो खिंचाव था कि ये सब कुछ छोड़ करके उसके पीछे हो लिए। जब वो लेवी के पास गया, लेवी जो कि एक चुंगी लेने वालों का सरदार था, वो चुंगी लेता था, टैक्स कलेक्टर था, एक बहुत अच्छे सरकारी ओहदे में काम करता था। उस व्यक्ति के पास भी प्रभु यीशु मसीह गए और उससे कहा कि तू मेरे पीछे हो ले। ऐसी क्या विशेष बात थी जो कि प्रभु यीशु मसीह की उस बात पे ये सब कुछ छोड़ करके आ गए? ये एक दूसरा पहलू है। लेकिन उस बात को मान करके इन चेलों ने अपना सब कुछ त्याग दिया। ना केवल उन्होंने अपना काम छोड़ दिया, धंधा छोड़ दिया, परंतु आप देखते हैं यदि आप यूहन्ना और याकूब को देखते हैं तो उन्होंने अपने परिवार को भी छोड़ा। जब वहाँ पर लिखा हुआ कि जब्दी के पुत्र जो याकूब और यूहन्ना थे, जब प्रभु यीशु मसीह ने उनसे कहा मेरे पीछे हो ले, तो वो अपने काम को अचानक ही एकाएक उन्होंने काम को छोड़ा। अपने पिता के साथ जब वो थे मछली पकड़ने के काम में, वो सब कुछ छोड़ करके प्रभु यीशु मसीह के पीछे हो लिए। तो जब मसीही जीवन की हम बात करते हैं तो सबसे पहले ये बात आती है कि हमें समर्पण करने की आवश्यकता है, और ये समर्पण जो है प्रभु यीशु मसीह के सामने हमको करने के लिए बाइबल हमको सिखाती है कि जब हम उसकी आज्ञा का पालन करते हैं और उसकी जो आज्ञा हमारे लिए दी गई है वो हमसे ये चाहता है कि हम उसको समर्पण करें। तो ये समर्पण करने से हमें निश्चित तौर पे आशीषें मिलती है, जिसे हम आगे जा करके अपने इस कार्यक्रम के अंदर हम इसे समझ सकेंगे।
तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि जब हम यीशु मसीह के पीछे चल रहे हैं तो हमें सब कुछ छोड़ के उसके पीछे हो लेना है?
नहीं आकांक्षा जी, ऐसा नहीं है, बाइबल ऐसा नहीं कहती है, क्योंकि नए नियम में जब हम आते हैं या और भी जगहों पे देखते हैं, आज के समय में भी देखते हैं, ऐसे बहुत से अवसर हमें और उदाहरण मिलते हैं जहाँ पर हमें ये देखने को मिलता है कि लोगों ने प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलने का निर्णय तो लिया, परंतु वे अपने काम को भी करते रहे। यदि हम नए नियम में हम देखते हैं अक्विला और प्रिस्किल्ला, इनके विषय में बाइबल में बताया गया है कि वो जब प्रभु यीशु मसीह की सेवा करते थे, उसकी सेवकाई में मदद करते थे, उन्होंने अपने काम को उन्होंने त्यागा नहीं। हम एक अद्भुत मनुष्य को देखते हैं पौलुस, जो कि एक टेंट मेकर था, जो तंबू बनाने का काम करता था। जब प्रभु यीशु मसीह ने उसे अपने सेवा के लिए बुलाया तो वो प्रभु यीशु मसीह के पीछे हो लिया, लेकिन उसने अपने काम को छोड़ा नहीं। तो ये समझना बहुत उचित नहीं होगा कि हमको यदि प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलना है तो सब कुछ छोड़ देना है, अपना कामकाज, अपना परिवार और अपनी जो भी जिम्मेदारियां हैं उससे भागना नहीं। हमारे को जब इस बात को समर्पण करने की या उसके पीछे चलने की बात आती है तो हमें ये समझने की आवश्यकता है कि हमारे जीवन में या जो मसीह है जिसने प्रभु को ग्रहण किया है उसके जीवन में प्रथम स्थान परमेश्वर का होना चाहिए।
जी।
जो प्राथमिकता है वो हमें परमेश्वर को और परमेश्वर के कार्यों को देना चाहिए और हमारी जो जिम्मेदारियां हैं हम उसमें बने रहें। क्योंकि पौलुस बार-बार इस बात को अपनी पत्रियों में लिखता है कि मैंने किसी के ऊपर बोझ बनना ना चाहा, उसने अपने बोझ को स्वयं उठाया। तो ये कोई बुरी बात नहीं है, ये अच्छी बात है कि हम अपनी जिम्मेदारियां भी खुद उठाएं और उसके साथ-साथ हम परमेश्वर की सेवा भी करते रहें। लेकिन इसे हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि हमारी जिम्मेदारियां, हमारा परिवार, हमारा कामकाज, ये परमेश्वर की सेवा के बीच में कभी भी अवरोध ना बने, ये रोड़ा ना बने। हमें इस बात को स्मरण रखते हुए काम करना चाहिए और ये प्राथमिकता हमारे को अपने जीवन में बनाए रखने चाहिए।
तो समर्पण को बाइबल के अनुसार हम किस तरीके से समझ सकते हैं?
देखिए, जब आप बाइबल से समर्पण को समझने की कोशिश करेंगे या बाइबल से समर्पण की डेफिनेशन को हम या उसकी परिभाषा को जानने का प्रयास करेंगे तो मत्ती 8 और 34 में प्रभु यीशु मसीह इस बात को कहते हैं, यदि कोई मेरे पीछे हो लेना चाहे तो अपने आप का इनकार करे और अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे चले। तो बाइबल हमको यदि समर्पण के विषय में कुछ कहती है तो प्रभु यीशु मसीह ने एक बहुत ही स्पष्ट रूप से ये आज्ञा हमको दी। यदि हमको प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलना है तो सबसे पहले हमको अपना इनकार करना है, denying of our own self, और उसके बाद हमें अपने क्रूस को उठा करके चलना है। अपने आप का इनकार करना ये हमको समझना पड़ेगा।
जब समर्पण की बात आती है तो सबसे पहला कदम ये उठता है कि हम अपने आप का इनकार करें, अपनी खुदी का इनकार करें, अपने शरीर की अभिलाषाओं का, अपने हृदय की अभिलाषाओं का इनकार करना, ये हमारी आवश्यकता है। उसका कारण क्या है? क्योंकि हमारा हृदय दूषित है, हमारे हृदय में पाप भरा हुआ है, हम मनुष्य और हम पाप से भरे हुए लोग हैं। तो जो कुछ भी हमारे अंदर उत्पन्न होगा वो कभी भी त्रिएक परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप नहीं हो सकता। ना हमारी शारीरिक अभिलाषाएं कभी परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप होंगी। इसलिए परमेश्वर ये कहते हैं, ये प्रभु यीशु मसीह ये कहते हैं कि हमको सबसे पहले अपना इनकार करना है। अपना इनकार मतलब ये कि हमारी जो चाहत है, हमारी भावनाएं हैं, कई बार हमारी इच्छाएं हैं जो परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप नहीं है, उसका इनकार करने की बात कर रहे हैं। यदि ऐसी कोई इच्छा है जो कि परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप है तो उसके लिए वो ये नहीं कह रहा। तो हमें ये समझना है कि ये एक बड़ी बारीक सी लाइन है जो इसको स्पष्ट और अंतर इसमें भेद करती है। कौन सी इच्छाएं, कौन सी हमारी आकांक्षाएं, कौन से हमारे महत्वाकांक्षा की बातें परमेश्वर की इच्छा के साथ हैं और कौन सी हमारी इच्छाएं और आकांक्षाएं और हमारी सोच परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप नहीं है, या जो परमेश्वर की इच्छा से अलग हटके, जो शरीर की है, जो हमारे व्यक्तिगत स्वार्थ की है, हमको उसको अलग करना है, उसका इनकार करना है। तो ये पहली बात होती है।
तो भाई, अभी आपने एक बात बताई थी क्रूस उठा के चलने की, तो आप हमें इसको और गहराई से समझाएंगे कि क्रूस उठाने का मतलब हमारे जीवन में क्या है।
जी। प्रभु यीशु मसीह ने जब इस बात को कहा कि अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले, बहुत सी बार हम इस स्टेटमेंट को या इस कथन को नहीं समझ पाते हैं। प्रभु यीशु मसीह ये कहना चाह रहे थे कि हमको अपनी इच्छाओं और अभिलाषाओं को क्रूस के समान उठा करके चलना है। अब क्रूस को समझना आवश्यक है। उसके पहले क्रूस का मतलब क्या है? रोमी साम्राज्य में जब किसी व्यक्ति को मृत्यु दंड दिया जाता था क्रूस का, तो इस बात को निश्चित था कि उसे क्रूस का मृत्यु दंड दिया गया है। दूसरा जो बात आता था वो ये था कि उसको जब मृत्यु दंड दिया जाता था क्रूस में, तो उसकी मृत्यु निश्चित है। समझने की बात यह है कि जब प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले, हमारी इच्छाएं, हमारा घमंड, हमारा स्वार्थ, शरीर की अभिलाषा और वो सारी बातें जो संसारिकता की हैं, शरीर की हैं, जो परमेश्वर के योग्य नहीं है, उसको हमको क्रूस पर चढ़ाना है। क्रूस का मतलब है मृत्यु, जहां पर मृतक हो जाता है। तो हमको उन सारी चीज़ों को मृत्यु के समान या एक शव के समान एक मृतक अवस्था में ले आना है।
और उसको हमें उठा करके चलना है। हम उसे त्याग नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हम जब तक संसार में हैं, जब तक जीवन है और जब तक हम जीवन जी रहे हैं, हमारे अंदर ये विचार आएंगे, हमारे अंदर ये स्वभाव क्योंकि है, हमारे अंदर उस प्रकार की भावनाएं आएंगी और उस प्रकार की चीज़ें हमारे को कई बार आकर्षित करने की कोशिश करेगी, उस प्रकार की बातें हमारे को अपने विश्वास से अलग करने की कोशिश करेगी। लेकिन हमारी जिम्मेदारी क्या है कि हम उन सब अभिलाषाओं, इच्छाओं को अपने लिए मरा हुआ समझें। इसीलिए पौलुस कहता है कि अब मैं नहीं जीता, परंतु मुझ में मसीह जीता है, मसीह मुझ में जीवित है। तो वो इन सारी चीज़ों को क्रूस के समान उठाकर हमको जीवन भर प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलना है और उसको मरा हुआ जान के रखना है। दूसरे शब्दों में यदि सरल रूप से समझना चाहें, हमको उन अभिलाषाओं को कोई महत्व नहीं देना है। यदि वो अभिलाषाएं अंदर आती हैं, हमें कहीं ना कहीं वो शरीर की अभिलाषा परमेश्वर के सामने, उसकी समर्पण करने के सामने यदि वो अवरोध बनती है, तो हमको उसको हमारे मनों पर, हमारे हृदय पर काबिज होने नहीं देना, उसको ओवर रूल करने हमारे को नहीं देना है।
बिल्कुल।
और ये है क्रूस उठा करके चलने का मतलब जो प्रभु यीशु मसीह कहते हैं।
जब हम अपने क्रूस को उठा के चलते हैं तो उसका क्या परिणाम होता है, हमें बताएंगे आप?
देखिए, प्रभु यीशु मसीह जब इस बात को कहते हैं तो इस बात को वो समझाना चाह रहे हैं कि जैसा यूहन्ना 8 और उसके 36 में लिखा हुआ है कि यदि पुत्र तुम्हें स्वतंत्र करेगा तो सचमुच तुम स्वतंत्र हो जाओगे। हमें स्वतंत्रता की आवश्यकता है। आवश्यकता इस बात की है कि हम जिन चीज़ों से बंधे हुए हैं, वो चीज़ें जो हमारे जीवन में हमको परमेश्वर से दूर करती हैं या परमेश्वर से अलग खींचती हैं, हमको उन चीज़ों को परमेश्वर के चरणों पे समर्पित करना है, प्रभु यीशु मसीह के सामने समर्पित करना है। अब इस बात को भी समझना यहाँ पर आवश्यक है कि परमेश्वर जानता है कि हम कौन हैं। बाइबल बताती है भजन संहिता 103 और उसके 14 के अंदर इस प्रकार लिखा हुआ है कि वह हमारी सृष्टि जानता है, वह जानता है कि हम मिट्टी ही हैं और उसको स्मरण है कि हमारा मूल्य क्या है, वो हमारे अंदर क्या चीज़ें हैं, उन सब चीज़ों को परमेश्वर बहुत अच्छे से जानता है। और प्रभु यीशु मसीह ने यह भी कहा यूहन्ना 15 उसके 5 में कि तुम मुझसे अलग होकर के कुछ काम नहीं कर सकते। इसका मतलब ये प्रभु यीशु मसीह समझाने का काम कर रहे थे कि जो कुछ हमारे पास है, जो बुराई है, जो गंदगी है, जो कुछ है, वो आवश्यकता है कि हम उसके सामने डाल दें। और ये यदि हम करते हैं तो ये कोई बहुत बड़ा काम हम नहीं करते, क्योंकि हमारे पास कोई भली वस्तु, कोई अच्छी वस्तु है ही नहीं।
और यदि हम उसको डालते हैं उसके चरणों पे या उसको समर्पित कर देते हैं तो हम ये सबसे बड़ी बुद्धिमानी का काम करते हैं। एक यथोचित कार्य है जो कि मनुष्य कर पा सकता है अपने जीवन में, और हमें ये करना चाहिए कि हम अपनी सारी चीज़ें प्रभु यीशु मसीह के सामने डाल दें, अपना क्रूस उठाते हुए इन सारी बातों को उसके सामने जब हम समर्पित करते हैं तब हमें कई गुना आशीषें परमेश्वर देता है। ये बाइबल हमको बताती है। तो हमें जब प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि अपना इनकार करके मेरे पीछे हो ले और अपना क्रूस उठा करके मेरे पीछे चल, तो हमें ये समझना है कि हमें समर्पण करना है उन सब चीज़ों का जो कि परमेश्वर से और हमारे के हमारे बीच में अलगाव उत्पन्न करती हैं, ताकि हम उसके द्वारा आशीषों को प्राप्त कर सकें।
जब हम अपनी बुराइयों को यीशु मसीह के क्रूस पर चढ़ाते हैं तो क्या यीशु मसीह हमें ग्रहण करेगा?
यही समझने की बात है कि भले ही परमेश्वर पवित्र और परमेश्वर बहुत ही अद्भुत परमेश्वर है, और उसके अद्भुत होने की यही एक पहचान है कि मनुष्य को जब वो, मैंने जैसे कहा कि वो जानता है कि मनुष्य मिट्टी है, मनुष्य के मन में जो उत्पन्न होता है वो बुरा ही होता है, हमारे पास कोई भली वस्तु है ही नहीं जो हम उसे समर्पित कर सकें, लेकिन जो कुछ हम उसके पास लेकर के आते हैं वो बड़े आनंद के साथ स्वेच्छा से उसे ग्रहण करता है। क्यों? क्योंकि वो उसे ले करके दूसरे रूप से इस्तेमाल करना जानता है, वो उसको एक बेहतर काम के लिए उपयोग करना जानता है। ये है परमेश्वर। एक उदाहरण यहाँ पर मुझे याद आता है, जब हम प्रभु यीशु मसीह की सेवकाई को स्मरण करते हैं और इस बात को देखते हैं कि एक समय प्रभु यीशु मसीह लोगों को प्रचार करते हुए चले जा रहे थे और लोग उसके साथ थे और वो भूखे थे, और तब प्रभु यीशु मसीह ने इस बात को देखा कि वो भूखे हैं, तो उसने कहा कि इन लोगों को यहाँ पर बैठाओ और इनके लिए कुछ खाने की व्यवस्था करो। उनके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था। चेलों से जब उसने कहा तो चेले बड़े निराश हुए और बहुत पशोपेश में पड़ गए कि कैसे हम इन पाँच हज़ार लोगों के लिए रोटी की व्यवस्था करेंगे, जहाँ पर पाँच हज़ार पुरुष थे और उनके साथ स्त्रियाँ और बच्चे लोग भी थे। तो बड़ी एक विषम परिस्थिति उनके सामने थी कि वो विचलित हो रहे थे कि ऐसी आज्ञा परमेश्वर ने, प्रभु यीशु मसीह ने हमको दिया है कि कैसे हम इतने सारे लोगों के लिए भोजन का व्यवस्था, वो भी जंगल में हम करें, कहाँ से लेके आएंगे। और तब हम देखते हैं कि अंद्रियास एक छोटे बच्चे को लेकर के आता है और इस बात को बताता है कि उस लड़के के पास पांच रोटी, जौ की पांच रोटी और दो मछलियां हैं।
मैं उस बच्चे के जीवन को आपके सामने रखना चाहता हूँ। उस छोटे बच्चे के पास जो कुछ भी था उसने प्रभु के सामने ला करके समर्पित कर दिया। जब उसको पता चला कि लोगों को भोजन की आवश्यकता है और लोग भूखे हैं और प्रभु को भोजन करने के लिए या प्रभु भोजन की व्यवस्था करने के लिए कह रहा है, उसने बड़ी ईमानदारी के साथ, बड़ी सरलता के साथ, अपने स्वच्छ हृदय से जो कुछ उसके पास था उसने अंद्रियास को दिया और अंद्रियास ने वो ले जा करके उस प्रभु यीशु मसीह के सामने दे दिया। ये एक अद्भुत सरेंडर करने का एक नियम है। जब हम जो कुछ हमारे पास है यदि हम प्रभु के चरणों पर डाल देते हैं, वो उसको अपनी महिमा के लिए उपयोग करता है। वो छोटा बच्चा जो था वो शायद ये सोच सकता था कि मेरी माँ ने मुझको खाने के लिए जब भूख लगेगी तो मुझे रोटी दी है और मछली दी है। और बच्चों का स्वभाव शायद ऐसा बहुत कम होता है कि वो किसी के साथ अपनी चीज़ों को बांटना चाहें, लेकिन बड़ी सरलता के साथ उस बच्चे ने इस बात को सिखाया लोगों को। और आज भी हम इस बात को सीख सकते हैं कि यदि हमारे पास जो कुछ है यदि हम प्रभु को देते हैं तो वो उसे अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करता है। आप देखेंगे जब उस रोटी को और उस मछली को प्रभु यीशु मसीह के पास लाया गया तो उसने क्या किया, उसने सबसे पहले उसे अपने हाथ में लिया। उसको परमेश्वर लेने के बाद उसने परमेश्वर को धन्यवाद दिया और उसने फिर उस रोटी को तोड़ा और उसके बाद उसने उस रोटी को शिष्यों को दे के कहा कि इनको लोगों में बांटते जाओ। जब कभी भी हम प्रभु यीशु मसीह के पास कुछ भी लेकर के आते हैं, जो कुछ हमारे पास है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, जब हम उसके सामने समर्पित करते हैं तो सबसे पहली बात है कि वो उसे ग्रहण करता है, वो अपने हाथों में लेता है, वो कभी इनकार नहीं करता। वो कहता है कि जो कुछ तुम देते हो मैं उसे एक्सेप्ट करता हूँ। और वो प्रभु यीशु मसीह की सबसे बड़ी बात है कि यदि हम बुरे मनुष्य हैं, हमारे जीवन में बुराइयां हैं, हमको लगता है कि संसार हमें एक्सेप्ट नहीं करता, हमको लगता है कि आज समाज हमें एक्सेप्ट नहीं करता, हमको लगता है कि हम जेल में पड़े हुए हैं, हमको लगता है कि हमारे अंदर बुराइयां भरी हुई हैं, यदि हम प्रभु यीशु मसीह के पास अपने आप को आज समर्पित करते हैं, सबसे पहला काम वो करता है कि वो हमको ग्रहण करता है। और ये है एक अद्भुत बात। फिर प्रभु यीशु मसीह ये क्या, क्या, क्या करता है कि उसके लिए परमेश्वर का धन्यवाद देता है। उसने प्रभु को धन्यवाद दिया कि प्रभु तूने मुझे ये रोटी दिया है, ये जो कुछ मेरे हाथ में आज है, प्रभु उसके लिए परमेश्वर का धन्यवाद करता है। और फिर तीसरा काम जो प्रभु यीशु करते हैं वो उस रोटी को तोड़ते हैं। इस बात को समझना आवश्यक है कि जब रोटी को वो तोड़ता है, इसका मतलब है कि वो हमारे अहम को तोड़ता है, वो हमारे अंदर के उस स्वार्थ को तोड़ना चाहता है, वो हमारे अंदर के उस उन भावनाओं को तोड़ना चाहता है जो कि हमको परमेश्वर से अलग करते हैं। और तब वो कई लोगों की आशीषों के लिए उसको उपयोग करता है। ये है प्रभु यीशु मसीह के सामने समर्पण करने की आशीषें, कि ना केवल वो आशीषें हमारे लिए, परंतु जो कुछ हम देते हैं वो दूसरों के लिए प्रभु इस्तेमाल करता है। और प्रभु हमसे यही चाहता है कि जब हम आज या जब हम इस आवाज़ को सुनते हैं, यदि हम अपने आप को प्रभु के सामने समर्पित करते हैं, जो कुछ हमारे पास है वो अपनी महिमा के लिए उसको उपयोग करता है और इतना बढ़ा करके उपयोग करता है कि शायद हम सोच नहीं सकते। पांच रोटी और दो मछली से उसने पांच हजार पुरुष, वहाँ पे लोगों का अनुमान है कि कम से कम बीस हजार लोग रहे होंगे, उन बीस हजार लोगों की भीड़ को एक छोटे बच्चे की पांच रोटी और दो मछली से उसने तृप्त किया। ये है समर्पण की आशीषें जो प्रभु हमको सिखाना चाहता है या बताना चाहता है।
ऐसी कौन सी शक्ति है जो हमें प्रोत्साहित करती है सब कुछ छोड़ के यीशु मसीह के पीछे हो लेने के लिए?
देखिए आकांक्षा जी, इस बात को हमें समझना चाहिए कि मनुष्य परमेश्वर की रचना है और परमेश्वर ने मनुष्य को इसलिए बनाया कि उसकी संगति में रहे। अदन की वाटिका में जब आदम और हवा ने पाप किया तो उस पाप के कारण से परमेश्वर के साथ मनुष्य की संगति दूर हो गई। और जब भले ही हमारी संगति उससे दूर हो गई क्योंकि हमारे अंदर पाप आ गया, लेकिन इस बात को मनुष्य कभी, जो हमारी अंतरात्मा है, जो हमारी आत्मा है, वो कभी भी परमेश्वर से अलग होकर के नहीं रह सकती। वही कारण है कि मनुष्य चाहे कितना भी बुरा क्यों ना करे, वो परमेश्वर को खोजता है, एक ईश्वर को खोजते रहता है, चाहे वो जाने या ना जाने, चाहे वो माने या ना माने। हर एक मनुष्य आज इस संसार में, चाहे वो ईश्वर को नहीं भी मानता तो भी वो ईश्वर को खोजता रहता है। क्यों खोजता रहता है? क्योंकि मनुष्य जो है वो ईश्वर की सृष्टि है और उसके अंदर वो चाहत है जो परमेश्वर की ओर उसे खींचता है, और वो है पवित्र आत्मा। जब आप इन सारे चेलों के जीवन को देखेंगे जिन्होंने सब कुछ छोड़ करके प्रभु यीशु मसीह के पीछे हो लिए, चाहे यूहन्ना था, याकूब था, पतरस था, अंद्रियास था, ये सब लोगों ने अपना सब कुछ छोड़ा। और जब इन्होंने छोड़ा तो इन्होंने एक अद्भुत चीज पाई। इनको कोई रुपया पैसा नहीं मिला, इनको कोई बड़ा औहदा नहीं मिला, इनको कोई बड़ा साम्राज्य नहीं मिला, परंतु इनको वो मिला जो हम प्रेरितों के काम एक और आठ में आके देखते हैं, जहाँ पर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि जब वो आएगा तो तुम सामर्थ पाओगे। इन सबको प्रभु यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा की सामर्थ्य दिया और ये पवित्र आत्मा की सामर्थ्य जब इनके अंदर आई तो बाइबल कहती है कि इन्होंने संसार को उलट पुलट कर दिया। क्या चीज था जो उनके जीवन में डिफरेंस लेकर के आया? कौन सी ऐसी बात थी जिसने उन सामान्य चेलों को जिनकी कोई नहीं सुनता था, जिनके विषय में कोई सोच भी नहीं सकता था, उनको ऐसे अद्भुत मनुष्य बना दिया कि उन्होंने पूरे संसार को उलट-पुलट कर दिया। एक वचन यहाँ पर पढ़िए, प्रेरितों के काम 17 उसके 6 को, वही बात को बाइबल बताती है।
उन्हें वहाँ ना पाकर वे ये चिल्लाते हुए यासोन और कुछ भाइयों को नगर के हाकिमों के सामने खींच लाए। ये लोग जिन्होंने जगत को उल्टा पुल्टा कर दिया, यहाँ भी आ गए हैं।
ये वचन इस बात को बताता है कि पूरे उस इलाके में, यहूदिया में और यरूशलेम में और आसपास के क्षेत्र में ये चेले उत्पात मचा रहे थे। किस प्रकार का उत्पात मचा रहे थे? पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से जो ये काम कर रहे थे, चंगाई कर रहे थे और उनके द्वारा से बड़े-बड़े काम हो रहे थे, लोग प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर रहे थे। ये है उनको रिवार्ड जो कि प्रभु यीशु मसीह ने दिया। इन्होंने अपना सब कुछ समर्पित कर दिया। इस बात को हमेशा हम ध्यान रखें। बाइबल कहती है बार-बार, परमेश्वर जानता है कि मनुष्य मिट्टी ही, भजन संहिता 119 में हमने पढ़ा, मनुष्य को जानता है परमेश्वर कि मनुष्य मिट्टी है, उसे स्मरण है कि मनुष्य क्या है। लेकिन जो कुछ भी हमारे पास है, यदि हम उसके चरणों पे समर्पित करते हैं तो वो अपनी सामर्थ्य हमें देता है, वो अपनी उपस्थिति हमें देता है और उसके द्वारा से वो हमारे जीवन से बड़े-बड़े काम करता है। इन 12 चेलों का जीवन हमने देखा, हमारे पास ऐसे बहुत से उदाहरण हैं। उस छोटे बच्चे के जीवन को हमने देखा जिसने उसके पास जो कुछ था सब कुछ प्रभु यीशु मसीह के चरणों पे समर्पित कर दिया। आज जब हम इस बात को सुनते हैं, कोई ऐसी बात है जो हम परमेश्वर के चरणों पर समर्पित करना चाहें? कौन सी ऐसी बात है जो कि आपको परमेश्वर से दूर कर रही है? यदि आपको ऐसा लगता है कि आप आज प्रभु के चरणों पे अपने आप को समर्पित करना चाहते हैं, वो आपको ग्रहण करेगा, चाहे कितने भी बुरे क्यों ना हो, चाहे कितने ही गलत काम आपने क्यों ना किए हों, जबकि चाहे कितनी भी बात आप उससे दूर चले गए हों, एक बार फिर से समर्पण करने के लिए वो आपको आज प्रेरित करता, प्रोत्साहित करता है, वो आपको फिर से बुलाता है। प्रकाशित वाक्य में वो कहता है कि देख, मैं तेरे हृदय के द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, यदि तू मेरा आवाज़ सुनेगा और मुझे भीतर आने की अनुमति देगा तो मैं तेरे हृदय में आ जाना चाहता हूँ। यदि आज आप उसकी आवाज़ सुन रहे हैं, वो आपके हृदय में आना चाहता है। यदि आप उसे आज समर्पण करते हैं तो वो आपको अपने हाथों में लेना चाहता है, परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहता है और फिर से वो आपको अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। आप अपना क्या दे सकते हैं आज प्रभु यीशु मसीह को? आपका समय, आपका रुपया पैसा, आपका टैलेंट, आपकी योग्यता, जो कुछ आपके पास है, यदि आप आज उसे देते हैं, उसके चरणों पे समर्पित करते हैं, तो वो उसे कई गुना बढ़ाकर अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करेगा और आपको उस सेवा के कार्य के लिए इस्तेमाल करेगा। परमेश्वर आप सबों को बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
प्रिय दर्शकों, मैं विश्वास करती हूँ कि आप आज के कार्यक्रम से आशीष पाए होंगे। अगर आप इस विषय में अधिक जानकारी को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।